नमस्कार, आज मैं आपको बताऊंगे कि हमें फ्लूट के का मेंटनेंस कैसे करना है, इसको साफ कैसे रखना है, बैक्टेरिया फ्री और मोल्ड फ्री, इसके लिए हमें ऐसी बेट के स्टिक्चन, यह देखें, बेट करते ही से हिंदी में, किसी भी बैंबू, जहां भी और यह चीज चाहिए, आपको यह cotton की पत्ती, यह पत्ती जैसे आपको किसी भी कोट्स के दुकान में मिल जाएगी, यह पत्ती, cotton की होती है, इसको आप आराम से साफ भी कर सकते हैं, दुलाई करने के साफ से, क्योंकि जब हम लोग इस पर लपेटते हैं, इस टेक पर और फ करते हैं तो इसमें काफी गंदगी आ जाती है तो इसको फ्रिक्वेंटली आपको साफ रखना पड़ता है आप इसका ऐसे लपेटेंगे देखिए इस टेक पर नीचे तक आपने लिए उपटी और आपने इसके टिप पर ऐसे इसको फोल्ड कर दिया यह टिप पर फोल्ड इस पर निचे आपको है इसको गेजल पॉर्षन है इसको थोड़ा मुटा रखना है कि यह ब्लोइंग वोल के पास का पोल्षन है तो यह ब्लोइंग वाले एरिया को उतना डामेटर मतलब इसका बन जाए और यह जो टिप है इसको पूरा पहले मैं कवर कर दूं ते एसे बार कि वह अंदाज से जो भी इसका डायमेटर है उतना लेना है इसको करके इसको आपको नीचे तक पुरा कवर करके इसको एंड में फिर जो नीचे मैंने पट्टी छोड़ी थी वहां इसको लेकर गार्ट मार रहने हैं वह कंप्लीट होकर यह जैसे देखिए इसको लपेट कर द पत्ए आप बिलवग करने के बाद्ने किया करते हैं को क्यो है एक खाला खरूरी के नहीं जाएगे ज़ें इसको फिर जीना है रहता है खुछा करते हैं तो यह एक तम के चैनीको ऑ리खсятे इसको गुमां घुमाखकर एंदर तक ले जाएंगे अच एंटी क्या करते हैं इसको गलती क्लते हैं हम लोग के छैसे हम फ्लुट प्ले करने के बाद फ्लुट को या तो किसी इसतरовых प्ले तेए हम हमेडिय community क्या होते हैं एक प्लेटिंटिए के प्ल्लुट किजिक वह अदर ही रह जात बता है उसमें एक वह बक्ति एंस इन llegó dónde रह झाते क्योंकि तो धुछाइक सबस्य करती है प्रेकि अचानके में भंचे रून होंगा वंप neighborhood dünylog १ं कि में असे। दूसरा इसमें मल फर्म हरे नहीं अ षज़ारीआर पार कुछी नहीं हायां। अगर हम लोग विफ्लेडय करने के बार रखते हैं। अगर डहें लाक पारी अगर अगर इस टिक से लिवा करों लगे तो यह मोल्सक ने किसी भी फर्मार्ञ में इस इता है और मैं इस पत्टी को खोल कर साप भी करते रहतीं हो। और यह इससे आप हर साइस की फ्लूट साफ कर सकते हैं, जैसे कि आपकी छोटी फ्लूट है तो इसका यह तायमें तर आपका थोड़ा कम रखना आपको, कि वह उसमें आराम से चली जाए, फिर इसके बार इसमें जो दूसरी प्रॉब्लम होती है, जो smell वाली, यह बहुत ज्य किया हुआ है, यह जो roll on होता है, roll on पर मैंने roll on के अंदर मैंने थोड़ा सा lemon graph दाल लिया और इसको मैं ऐसे थोड़ा सा इसमें लगा लेती हूं, इसमें के खुश्बू भी आती है और यह बैक्टीरिया को मारने के भी काम आता है, तो इसके अंदर जो बैक्टीरिया हॉम ह हो गए, यह हल्ग के लिए भी अच्छा है तो यह फ्लूट के ब्लोइंग में भी कोई दिक्तत नहीं करता है इसको जैसे मैं फिल ऐसे गर वैसे ही सेम वैसी मैं इसको रूटेट करके जब मैं साफ करती हूं, यह ब्लोइंग वोल वाला एरिया पूरा खुश्बूदार हो जाता है इससे और इससे बैक्टिरिया भी हट जाते हैं यह जो है आपको यह दो तरीके आपको हमेशा अपनाने हैं फ्लूट प्ले करने के बाद कि आपके और यह कोई फ्लूट काफी दिनों से रखी हुई है तो प्ले करने से पहले उसे इस तरह स्टिक से साफ करने और द एक तो expensive बहुत हो जाता है और दूसरा मुझे इतना convenient नहीं लगा जैसे मैंने demo देखा था मुझे क्या यह काम बिल्कुल सही लगा कि हाँ यह साफ सफाई के लिए भी ठीक है बिल्कुल कि आप बार बार यह पट्टी दोग सकते हो और बहुत ही एक दम easily available है यह चीज हर जगा आपको मिल जाएगी अच्छा स्टिक की साइज में भी कोई आप चोटी सी चोटी फ्लूट भी कर सकते हो इसे बड़ी सी बड़ी फ्लूट भी कर सकते हो तो यह मुझे बहुत इसलिए मैंने सोचा कि मैं इस सीज को आप सब के साथ शेयर करूँ थैंक यू